नमस्कार, ये वीडियो रिलेटेड है National Means cum Merit Scholarship N M M S दो हज़ार इक्कीस से। फ्रेंड्स, कक्षा आठ के स्टूडेंट के लिए हमें इस स्कॉलरशिप हेतु आवेदन करना है और वीडियो में हम इसकी प्रक्रिया के बारे में समझेंगे। इससे पहले हम इसे थोड़ा समझ लेते हैं। N M M S scholarship जो है N M M S दो हज़ार इक्कीस, उसका आवेदन हम shaladarpan के माध्यम से कर सकेंगे और इसके प्रोसेस से पहले हम इसकी जो विज्ञप्ति है उसमें थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ विज्ञप्ति आप इसे पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो। इस विज्ञप्ति की को मैं आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं हमारी website Rajguruji dot I N पर भी। यहाँ पर आने के बाद यहाँ सर्च ऑप्शन में आप यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा एन एम एम एस और यहाँ सर्च पर क्लिक कर देंगे, एंटर कर देंगे तो आप इस विज्ञप्ति को पढ़ सकेंगे और इसकी पी डी एफ जो ऑफिशियल विज्ञप्ति है इसे डाउनलोड कर सकेंगे। N M M S scholarship के लिए आपको आवेदन तो shaladarpan के माध्यम से ही करना है। ये स्कॉलरशिप का आवेदन नहीं है, मुख्यतः ये कहा जाए तो एक परीक्षा होगी और परीक्षा के लिए आवेदन करेंगे। परीक्षा में पात्र अभ्यर्थियों को ही N M M S scholarship मिलेगी। आवेदन हेतु पात्र अभ्यर्थी के परिवार की जो वार्षिक आय है वो डेढ़ लाख से ज़्यादा न हो, साथ ही वह इस परीक्षा में मैक्सिमम नंबर से उत्तीर्ण हुआ हो। इसमें विद्यार्थियों को बारह हज़ार की राशि प्रति वर्ष और यहाँ कहो एक वर्ष प्रति माह एक हज़ार रुपये छात्रवृत्ति मिलती है और ये जो छात्रवृत्ति है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा एक मुश्त दी जाती है। इसके लिए एन एस पी पोर्टल पर पंजीकरण करने के बाद कक्षा नौ के विद्यार्थियों को नियम नियम अनुसार शैक्षणिक वर्ष के लिए एक बार में बारह हज़ार रुपये प्रति वर्ष की छात्रवृत्ति मिलती है। विद्यार्थियों को उसकी उच्च शिक्षा कक्षा बारह को तक पूरा होने तक हर साल छात्रवृत्ति का नवीनीकरण एन एस पी पोर्टल पर किया जाता है। शर्त यह है कि उम्मीदवार हर साल कक्षा में तय प्रतिशत से उत्तीर्ण हो। इसकी मापदंड या पात्रता आप हमारी वेबसाइट से पढ़ सकते हैं डिटेल में। अगर छात्र कक्षा बारहवीं में भी छात्रवृत्ति जारी रखना चाहता है तो उसे कम से कम प्रति पचपन प्रतिशत अंक से उत्तीर्ण होना होगा। कक्षा ग्यारह से स्पष्ट उत्तीर्णता मिलनी चाहिए। एस टी एस सी के लिए पचास प्रतिशत अंक हैं क्योंकि इसमें पाँच प्रतिशत छूट है। पात्रता की शर्तें, आवेदन कौन कर सकता है तो वे स्टूडेंट जो कक्षा आठ में अभी नामांकित हैं। अभिभावक की जो वार्षिक आय है वो डेढ़ लाख से अधिक नहीं हो। छात्रवृत्ति के लिए निरंतरता के लिए उम्मीदवार को प्रत्येक वार्षिक परीक्षा में पचपन प्रतिशत अंक, आरक्षित वर्ग के लिए पचास हैं, कक्षा दस में साठ प्रतिशत या पचपन प्रतिशत आरक्षित वर्ग के लिए लाना आवश्यक। इसके लिए आवेदन नहीं करने वाले एक तो जवाहर नवोदय विद्यालय के या फिर केंद्रीय विद्यालय के या सैनिक स्कूल के छात्र इसमें आवेदन नहीं कर सकेंगे। राज्य सरकार द्वारा संचालित आवासीय विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र यहाँ या फिर बोर्डिंग और बोर्डिंग शिक्षा जैसी व्यवस्था अगर पहले से उन्हें प्राप्त है तो वो इसके लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे। साथ ही इसे निजी विद्यालयों में पढ़ने वाले छात्र भी आवेदन नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ पर सरकारी विद्यालय के छात्र इसे आवेदन कर सकते हैं। shaladarpan के माध्यम से हमें इसे कैसे आवेदन करना है इसकी प्रक्रिया यहाँ देखेंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर shaladarpan के लॉगिन में आ चुका हूँ, मैंने लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद हम यहाँ स्कीम ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। स्कीम पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर लास्ट वाला ये जो ऑप्शन है एन एम एम एस, इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेंगे और अगर हम आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ से आवेदन करेंगे। आवेदन करने के बाद हम उस भरे हुए फॉर्म को यहाँ से देख सकेंगे और इसके बाद यहाँ पर फाइनल सबमिट कर सकेंगे। एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड होगा और एग्जाम सेंटर वाइज अगर एडमिट कार्ड निकलना है तो वो यहाँ से आएगा। फिलहाल हम प्रक्रिया देखते हैं apply for N M M S apply कैसे करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेशन, क्लास और सेक्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। गो पर क्लिक कर देंगे तो हम अगले पेज पर पहुंच जाएंगे। हमारे सामने एक लिस्ट शो हो रही है जिसमें स्टूडेंट के सीरियल नंबर के बाद में एस आर नंबर, नाम और फादर नेम शो हो रहे हैं। आपको उन स्टूडेंट्स को यहाँ सेलेक्ट कर लेना है जिसका आवेदन करना है। ध्यान रहे उन बच्चों का ही आवेदन करना है जो कक्षा में अच्छे अंक लाते हैं, कक्षा सात में जो सरकारी स्कूल में पढ़ा हुआ हो और आगे का जो एग्जाम है उसे अच्छी तरह से फाइट कर सके। ध्यान ये रखना है कि उसके परिवार की आय है वो भी डेढ़ लाख से कम हो। फिल एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे और आवेदन स्टार्ट करते हैं। भरा हुआ फॉर्म पूरा आपके सामने शो हो जाएगा। विद्यार्थी कक्षा सात विद्यालय का नाम, जहां से विद्यार्थी ने कक्षा सात उत्तीर्ण की है उस विद्यालय का नाम यहाँ पर लिख देना है। अगर आपके ही स्कूल का है तो आपकी स्कूल का ही नाम यहाँ पर लिख देंगे। कक्षा सात का रिजल्ट परसेंट यहाँ पर डाल देंगे और इसके बाद यहाँ कोई परिवर्तन है तो इसे चेंज कर देंगे। मदर की डिटेल डालेंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल I D update करेंगे अगर विद्यार्थी का है तो सही, नहीं है तो आप स्कूल का डाल सकते हैं। डालने के बाद यहाँ पर ये वार्निंग आ रही है कि कक्षा सात में राजकीय विद्यालय में प्रवेशित नहीं है, तो हालांकि ये है तो मैंने इस वाले को सेलेक्ट नहीं किया तो मैं इसको यस कर दूंगा। यस करने पर वो जो रेड मार्क है यहाँ से हट चुका है और मैं अप्लाई पर क्लिक करूंगा। आवेदन अप्लाई हो चुका है और इस तरह का एक मैसेज भी शो हो रहा है। मैं वापस से स्कीम में आऊंगा और इसके बाद एन एम एम एस पर क्लिक करूंगा। भरा हुआ form filled N M M S application पर क्लिक करके ओपन किया जा सकता है। स्टूडेंट का नाम और फॉर्म भरा हुआ यहाँ शो हो रहा है। मैं अगर देखना चाहूँ तो यहाँ पर व्यू पर क्लिक करके इसे देख लूंगा। इस फॉर्म को यहाँ से प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद फोटो चिपकाना है और साथ में नीचे की तरफ यहाँ हस्ताक्षर करवा देने, परीक्षार्थी के हस्ताक्षर करवाने हैं और यहाँ पर संस्था प्रधान के भी हस्ताक्षर करवाने हैं। स्थान और दिनांक टाइप लिख देनी है। फाइनल सबमिट करने के लिए स्कीम में वापस आके N M M S select करना है और यहाँ पर N M M S final submit पर क्लिक कर देना है। उस स्टूडेंट की लिस्ट यहाँ शो हो जाएगी। हालांकि मैंने उसे सबमिट नहीं किया है इसलिए वो यहाँ नहीं आ रही है। अगर आपने सबमिट कर दिया है तो यहाँ शो हो जाएगी। फॉर्म को कंप्लीट तैयार करने के बाद इसे अपने पी ओ में जमा करवा देना है। अंत में इसकी जो आगे की प्रक्रिया है वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।